छैसाल पहले की बात है, एक लड़का था, उपने गर से पूल गर पढ़ाई करता था, और लड़की का सपना था, कि हो एक तिन ऐसा काम करें कि लोग उसे याद रखें, वो खुदकी एक पैचान बनाना चाहता था, वो सिर्फ पैसा नहीं नाम कमाना चाहता था, वो छो फिर दोनों फेस्बूप पे चैटिंग करने लगे, मैं आपको बता दूश टाइम फेस्बूप पे फेक अकाउंट्स बहुत हुआ करते थे, और लड़का उस लड़की को जानता भी नहीं था, लड़की दूसरे इस्टेट से थी, और लड़का दूसरे इस्टेट से, जणानक लड़की यहां तो लड़की निका पेचानो लड़की ने का है। confrontation पटा वाइस वह मैं दुम्हां ह Trinity केक्वारां क्यूंग देली करती थी अभू है अच्छबWhere करने लगा Luck look strongest point konnte द्ुर्ड़वश और फेस्बूपे चेहिए कभी कवह की लड़के भी कप Venice लाइक लगी के डर्की ने कहा, अगर तुम्हे कुछ कहना हो तु कह दो, मेरे पास फोन नहीं है, तो हम बात नहीं करपाएंगे, तो कर तुम्हेरे तिल में कुछ हो तु कह दो, तब लड़की ने भीना कुछ सोचे, लड़की को प्रपोस कर देता हूं, कहते हैं, मैं पस्पाइब तुम्हें लाइक करता हूँ, लड़की से लड़की को लाइक करती थी, लड़की ने का सच बोल रहा हूँ, लड़की ने का हाँ अधमें पसंद करता हूँ, लड़की कहती है, अच्छा तुम्हें पता है मैं भी तुम्हें लाइक करती हूँ, लड़की ने तो लड़की की इसका रोखका से बात निए करती थीघ्रा करता इख प कि're empresas का मंत'ा अमस्त बर समय करती सिलेये लड़के को संभाटों किसी करती दो कहाई होगे है लगन कभी करते हैíamos रेक्राइप लगन कभी में जलती काज़ेitel तुम्हां कि यांसु नहीं देख सकता था लगी जब भी रोती थी लड़का स्हुड हो जाता था फिर रड़की से हमें साहीह की बात कहता था अगर मेरी वज़े से कभी तुम्हारी आखों में आसु आए और तुम्हें कभी मुझसे दूर जाना हो मुझसे दूर जाने से अगर तुम्हें खुसी मिलती हो तो तुम चली जाना मुझे छोड़के तुम्हारी खुसी के लिए मैं तुमसे दूर हो जाओंगा तुम्हारी खुसी से बढ़कर में ले लिए कुछ भी ने और तब लड़की कहती थी मुझे तुम्हारे साथ रहना है तुमसे कभी दूर नहीं जाना ऐसे ही लगवग एक साल बीट गया और वात के साथ लड़की भी बदलने लगी थी जो काम को कभी ने करती थी वो करने लगी थी और उसे बात करना जोट बोलना बाते चुपाना सब करने लगी थी लड़की को यह सब बसंने था लड़का कहता था कभी मुच से चूट मत बोलना, जब कोई चूट बोलता है तो दोके जैसा लगता है, तो तुम कभी चूट मत बोलना, लड़की अचेंज हो रही थी, उसे अप बरवार नहीं था, फिलर के खूट को दोट बात करती तो लड़की की पूचने पे चूट कोदे थी, तो लड़ लड़की से बढ़कर कुछ नहीं था, वो लड़की के साथ पूरी जिंदगी रहना चाता था, लड़की के दिल में कुछ और ही चल रहा था, लड़की अब बदल रही थी, उस लड़के से जादा दूसरों से बात करने लगी थी, इस बात को लेकर उनकी लड़ाई भी होने लड़की के गरवालों को भी बात पता चल गए, लड़की का फोन आनक कम हो गया था, लड़का उसके फोन पे इंतिजार करता रहता था, लड़का उसे फोन भी नहीं कर सकता था, क्योंकि उस लड़की के पास फोन नहीं था, उपनी ममी के फोन से बात करती थी, लड़का अधिर कि靡़ के वारे में जुख़ा कि ऊप हमारी साधी करवा दो मैं उसे बहुत खुछुंगैम ने का सधी नहीं हो को क्या हमाद लडका यह कुछ नहीं कर सकता था लड़के और वो यह बात यूल टीन एसा होगा इसलिए वो अक्सर लड़की से पूचता था अगर तुम्हारे घरवाले हमारी साथी से मना कर देते हैं तो तुम क्या करोगी तो लड़की कहती थी मैं अपने घरवालो को मना लूँगी और अगर वो फिर भी नहीं माने तो सब को छोड़के तुम्हारे पास आजाओंगी फिर लड़का कहता था कि तुम ऐसा कपी नहीं करोगी तुम पर मुझसे ज़्यादा हाकून का है हम दोनों मिलके घरवालों को मना लेंगे लेकिन अब तो लड़की की मम्मी ने भी मना कर दिया था लड़की लड़के को अब बहुत कम फोन करती थी और एक दिन लड़की ने फोन किया और लड़के से कहा तुम हमेशा मुझे खुछ देखना चाहते थे ना और तुम हमेशा कहते थे ना कि तुम मेरी खुशी के लिए कुछ भी करोगे लड़के ने का हाँ मैं तुम्हारी खुशी जाता हूँ लेकिन तुमाची ये क्यों पूछ रही हो तो लड़की ने कहा अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाती मेरी खुशी के लिए मुझे छोड़ दू लड़की ने का तुम ऐसा क्यों कह रही हो, क्या होगा, अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो बताओ, मुझे माफ कर दो, लेकिन प्लेस मुझे छोड़के मच जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं गया सकता, लेकिन लड़की नहीं मानती है, लड़का रोते हुए गयता है, जा रही हो तो अपना ख्याल रखना, खुज रहना, और बुरे लोगों से दूर रहना, सब लोग अच्छे नहीं होते, कोई गलत कदम मत उठाना, और जाती जाती मुझे पर एक ऐसान करती जाओ, मुझे फेस्बुक से ब्लॉक कर देना, क्योंकि अगर तुमें फेस्बु लड़का इससे पहले की कुछ कहता, लड़की ने फोन कार दिया, लड़का पर एसानता रो रहा था, मानो वो अपना सब कुछ को चुका हो, वो उसे रोपना चाहता था, लेकिन वो चाहकर भी कुछ नहीं कर पाया, लड़की ने अब उसे फेस्बुक से भी ब्लॉक कर दि लड़का हर दिने ही सोचता था कि जो लड़की उससे बहुत ब्यार करती थी वो उसे छूड़के जो चूर के क्यों गई इसी सोच में वो पल पल मर रहा था और दिरे दिरे एक साला और पीट गए और लड़की के फौन में आज भी उस लड़की का नंबर था वो हर दिन लड़की को फोन करता और ही उने से पहले ही फोन कार देता लेकिन वो चाहकर भी कभी लड़की को फोन नहीं कर पाया और लड़का आप चौप करने लगा था कि अचानक एक पूरे एक साल के बाद लड़की ने लड़की के पास फोन किया लड़का उसका फोन प्यूस हो जाएंगे तो मैं इसका सेकेंड पार्ट अप्लोड करतूंगा इस वीडियो के डिस्किप्टिप्टिंग में आपको सेकेंड पार्ट करते हैं जाएगा जब दिस्टाइक और दो आपको बताना को वीजियो कैसे दभी